वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
उत्तर प्रदेश के न्यायालयों में समूह गा, समूह घा और स्टेनोग्राफर आदि की वैकेंसीज अनाउंस हो चुकी हैं। हम लोग अब जल्द ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि R O R O Allahabad high court APS की भी वैकेंसी आ सकती है। Allahabad High Court के syllabus की तैयारी के लिए पार्ट वन सीबीटी की तैयारी के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के फॉर्म में जो लास्ट टाइम एग्जाम हुआ था, इसके लिए हम Allahabad high court R O R O के लिए ग्रुप शुरू कर रहे हैं। लेटेस्ट पेड बैच आपका शुरू हुआ है पाँच अक्टूबर 2024 से। इसमें पार्ट वन की पूरी तैयारी हम लोग आपको कराएंगे। दो सौ नंबर का जो क्वेश्चन पेपर होता है जो ऑनलाइन मोड में हुआ था, मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस और उसका ये वाला syllabus है, इसकी तैयारी हम लोग करने वाले हैं। इस ग्रुप में आप इसमें एडमिशन लेकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं। जो लोग इस पेड ग्रुप में आ चुके हैं, ये आपका STRATEGY VIDEO है, शुरू से लेकर आखिर तक इसको देखिएगा। फिर पेड ग्रुप में study material कैसे देखें वाला वीडियो आप लोग देखिएगा, ये करना बहुत जरूरी है। जो भी लोग पेड ग्रुप में आ चुके हैं उनके लिए ये स्टेप फॉलो करना जरूरी है। सबसे पहले STRATEGY VIDEO आप लोग ध्यान से देखिए। तो कुल मिलाकर अगर आप पेड ग्रुप में आ चुके हैं तो आपको डेली चार से पाँच घंटे यहाँ पर पढ़ना होगा। अभी मॉड्यूल वाइज पीडीएफ दी जा रही है, जल्दी वीडियो क्लासेस मिलने लगेंगे आपको। नवंबर एंड के अराउंड आपको वीडियो क्लासेस ग्रुप में मिलने लगेंगे। तब तक जो study material दिया गया है, जैसे रीजनिंग एप्टीट्यूड का कोई study material डे वाइज नहीं मिलेगा, इसमें आपको जो है पेड क्विज के माध्यम से प्रैक्टिस कराई जाएगी। कुछ एक वीडियो क्लासेस की दी जा सकती हैं बाद में। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना यहाँ पर जरूरी है, इसी वजह से क्वेश्चंस पर फोकस हम लोग कर रहे हैं और क्वेश्चंस ही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। रीजनिंग एप्टीट्यूड की जो टेस्ट सीरीज मतलब जो फुल एंड टेस्ट है उसमें रीजनिंग एप्टीट्यूड के हम लोग क्वेश्चन शामिल करेंगे, काफ़ी सारे अच्छे क्वेश्चन शामिल करेंगे जिससे आपको हेल्प मिले इन टॉपिक्स को अच्छे से तैयार करने में। तो रीजनिंग एप्टीट्यूड की तैयारी पूरी तरीके से प्रैक्टिस के थ्रू होगी। कोई अगर कॉन्सेप्ट आपका नहीं क्लियर हो रहा है, आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है, आप डिस्कशन ग्रुप में हमसे पूछ सकते हैं। जो लोग फुल पेड ग्रुप में आए उनको डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट मिलता है। आप रीजनिंग मैथ्स के डाउट्स डिस्कशन ग्रुप में पूछ सकते हैं, जैसे बाकी अन्य सदस्य पूछते हैं। टोटल करंट अफेयर इसमें आता है जो हमने जनवरी 2024 से लेकर सितंबर 2024 तक का एक साथ दे दिया है। यूपी करंट अफेयर आपको जनवरी 2024 से अगस्त तक का हमने दे दिया है, बाकी बाद में आपको मिलता रहेगा अगले मंथ, मतलब हर मंथ मिलता रहता है यूपी करंट अफेयर और नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर जो Allahabad High Court में आता है। इसके अलावा syllabus के बचे हुए टॉपिक्स कुल 80 डे वाइज क्लास नोट्स फॉर्म में हम लोग करेंगे। 80 डे वाइज क्लास नोट्स अभी शुरू में मिलेंगे, अभी इनके रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स नहीं मिलेंगे। 80 डे वाइज वीडियो क्लास के नोट्स जैसे ही अपलोड हो जाते हैं या फिर उसके अपलोड होने से पहले भी आपको जो है दे सकते हैं हम लोग, आ, मतलब देना चालू कर देंगे। करीब 50 डे वाइज क्लास नोट्स के बाद आपको जो है रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स ग्रुप में देखने को मिलने लगेंगे, जिससे आप तैयार कर सकते हैं। अभी के लिए जो डे वाइज क्लास नोट्स दिए जा रहे हैं उनको अच्छे से तैयार करना आप लोग शुरू कर लीजिएगा। यही इनिशियल STRATEGY है शुरू के चार पाँच घंटे के लिए। हर टॉपिक के आठ आठ डे वाइज क्लास नोट्स हम लोग दे रहे हैं। दस टॉपिक हैं तो एक रीजनिंग एप्टीट्यूड और करंट अफेयर वाला हट गया। रीजनिंग एप्टीट्यूड में आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, करंट अफेयर हमने ऑलरेडी दे दिया है, आगे के मंथ का अपलोड होता रहेगा। बाकी आठ पॉइंट जो बच रहे हैं syllabus के जो हमने आपको दिखाया, इसमें कुल आठ आठ आपको डे वाइज क्लास नोट्स मिलेंगे। डे वाइज क्लास नोट्स हर रोज आपको आठ बजे ग्रुप में मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में, आपको उसको पढ़ते रहना है। और फिर बाद में जब वीडियो क्लासेस मिल जाएंगी तो उसको अच्छे तरीके से वीडियो क्लासेस रिवाइज कर लेना और एक बार फाइनली एग्जाम से पहले रिवाइज कर लेंगे, इतना करना है आपको। और डे वाइज दोबारा रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जब डे वाइज सारे हो जाएंगे, day wise class notes upload हो जाएंगे, फिर हम सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स के साथ दे देंगे, जिससे आप उसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर सकते हैं। Day wise recorded video classes exam से सफिशिएंट दिनों पहले आपको मिल जाएगी और उससे आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। एक बार डे वाइज क्लास नोट्स की रीडिंग करी हुई होगी आपको, अगर आपने रीडिंग पहले कर ली होगी तो आपको काफ़ी आसानी होगी डे वाइज क्लास नोट्स के वीडियोस को समझने में। वीडियो क्लासेस मिल जाएंगी और डे वाइज आप पहले से पढ़े होंगे, बस एक बार सब्जेक्ट वाइज रिवीजन करना होगा, इतना यहाँ पे काफ़ी होगा। सारा मटेरियल लास्ट टाइम जो परीक्षा हुई थी उसके PATTERN के अनुरूप है। अगर PATTERN में कोई चेंज होता है तो उस चेंज को हम लोग इसमें समाहित करेंगे। अगर कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ आती है तो इसको हम लोग इसमें शामिल करेंगे कोर्स में, वो आपकी हेडेक नहीं है। पेड क्विज में प्रैक्टिस लगातार चल रही है, अभी लगातार क्वेश्चंस आ रहे थे, हमने कुछ दिवस के लिए इसको रोका था क्योंकि काफ़ी सारे नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो चुके हैं। पचास क्वेश्चंस वाले वैसे डेली आते हैं, इसमें बीस क्वेश्चंस यहाँ पर जीएस के सब्जेक्ट के होते हैं, दस प्रश्न सामान्य हिंदी के, दस जनरल इंग्लिश के और दस प्रश्न यहाँ पर कंप्यूटर के होते हैं। इतने क्वेश्चन यहाँ पे सफिशिएंट हैं और अभी इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस कराए जा चुके हैं इसमें। और अभी बीच में जो एग्जाम्स हुए थे यूपी ट्रिपल एस सी वगैरह के, कई सारे पोस्ट के जो मेंस एग्जाम हुए थे, उसमें जो कंप्यूटर क्वेश्चंस पूछे गए थे वो हमारे पेड क्विज के क्वेश्चन से मैच हुए थे डायरेक्टली। ऐसा इसलिए क्योंकि कई जगह syllabus कॉमन है, तो पेड क्विज हमने लगातार कराई है। आप लोग डे वन से ही पेड क्विज के क्वेश्चन सारे के सारे लगाइएगा, कैसे लगाना है इसके बारे में भी आगे बताया जा रहा है। सारे क्वेश्चंस लगाइएगा, सारे क्वेश्चंस बहुत रेलिवेंट हैं और इसका लाभ आप लोग लीजिएगा जरूर। प्रैक्टिस के लिए पेड क्विज जरूर लगाना है। आर ओ आर ओ के वैकेंसीज में, APS इत्यादि वैकेंसी में यही syllabus रहता है। PATTERN वगैरह कई बार बदल जाता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज होते हैं। जैसे 2021 में जब लास्ट टाइम में वैकेंसी आई थी और एग्जाम हुआ था दिसंबर में, 2022 जनवरी में भी कुछ शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, तो ये पेपर सीबीटी फॉर्म में ऑनलाइन हुआ था, वैसे पहले ऑफलाइन हुआ करता था। ठीक है, तो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन आप पूरी तैयारी जो है हमारे साथ कर सकते हैं इसमें syllabus की। इसके syllabus में आप देखिए general science, history of India, Indian national movement, Indian polity, economy, culture, Indian agriculture, trade, commerce, population, सारे पॉइंट्स वैसे ही आपको दिखने देखने को मिल रहे हैं जैसे यूपीपीएससी में जब भी कोई पेपर होता है उसमें जीएस के पॉइंट्स होते हैं। एडिशनल इसमें क्या है, जनरल इंग्लिश इसमें एडिशनल है जो नहीं होती ये सारे एग्जाम्स में, और एक एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स ये इसमें एडिशनल है, और थोड़ा सा मैथमेटिक्स के भी सवाल इसमें आते हैं।
तो पूरी तैयारी इसमें आपकी कराई जाएगी। कुछ प्रैक्टिस वाले पॉइंट्स हैं जैसे रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इसमें आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और प्रैक्टिस ही इसमें आपको आगे लेके जाएगी। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको लाभ होगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा थ्योरेटिकल वाले ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे। एप्टीट्यूड वाले सेक्शन में मैं अभी पेपर्स आपको दिखा दूंगा तो और अच्छा अंदाज़ा पड़ जाएगा। और बाकी जो चीज़ें बच रही हैं उसका इस तरीके का कंटेंट दिया जाएगा कि अगर आपने अच्छे से पढ़ के रिवाइज़ कर लिया है, क्योंकि हमारे पास काफ़ी टाइम भी है अभी, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, रिवाइज़ कर सकते हैं और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज को फॉलो करके अपनी मजबूत तैयारी कर सकते हैं इन पॉइंट्स की, जिससे आपका एग्जाम हो तो आप उसमें अच्छा परफॉर्म कर सकें और सबसे ज़रूरी ही कट ऑफ तक पहुंच सके। कट ऑफ इसका देखना बहुत ज़रूरी है, मैं पहले ही दिखा दे रहा हूँ, जिससे आप किसी तरीके के भ्रम में ना रहें। कट ऑफ मार्क्स तक पहुँचना एच सी में काफ़ी डिफिकल्ट होता है, कट ऑफ ज़्यादा जाता है। कुछ कारण है, पहला कारण ये है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है। दूसरा कारण ये है कि क्वेश्चन थोड़े ईजी साइड आते हैं, बहुत डिफिकल्ट लेवल पेपर नहीं होता है। आगे अगर होगा भी तो उसके लिए आप तैयार रहेंगे ही। और जाहिर सी बात है जब पेपर मॉडरेट डिफिकल्ट साइड जाता है कट ऑफ गिरता है, पेपर ईजी साइड रहता है कट ऑफ ज़्यादा रहता है। तो you are का कट ऑफ यहाँ पर 206 नंबर करीब गया था 2018-19 वाले में, और ये मैं जो है कट ऑफ बता रहा हूँ 250 में से, क्योंकि 50 की यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट भी होता है, ठीक है, कंपलसरी टाइपिंग टेस्ट होता है। और 200 मार्क्स यहाँ पर आपके सीबीटी के जोड़े जाते हैं स्टेज वन के, तो उसको मिला करके ये आपका कट ऑफ बना था 205 नंबर। और ये फिर भी काफ़ी ज़्यादा माना जाएगा क्योंकि जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसमें जो टाइपिंग सीखे हुए लोग हैं आसानी से चालीस, पैंतालीस, सैंतालीस, अड़तालीस तक नंबर भी स्कोर कर सकते हैं। टाइपिंग के थ्योरेटिकल नहीं है, उसमें आपको पूरे पूरे नंबर कई बार मिलते हैं। तो आपको ये मान के चलिए कि आपको 170, 175 नंबर टारगेट करने पड़ते हैं अपने सीबीटी में या फिर फर्स्ट स्टेज में, और ये बिल्कुल लाए जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि कोई लाया नहीं है। पिछली बार भी हमारे कई सारे लोग जो है फाइनली इतने नंबर लाकर सेलेक्ट हुए थे, कुछ लोगों के 190 तक भी पहुंचे थे, 185, 90। तो ये आप कर सकते हैं इसमें। दो सौ बारह दशमलव सात जीरो कट ऑफ यहाँ पर 2019 वाले एग्ज़ाम का गया था, और अभी हाल में एच सी का जो एग्ज़ाम लास्ट हुआ था आपका 2021 और 22 में, उसका भी फाइनल कट ऑफ रिलीज़ कर दिया गया है, वो मैं अभी आपको शो कर दे रहा हूँ, तो आपको अंदाज़ा पड़ जाएगा। ये कट ऑफ आपका गया था you are मतलब ये 2021 वाले एग्ज़ाम में, 2021 और 22 में जो दिसंबर में और जनवरी में अलग-अलग शिफ्ट में जो सीबीटी हुआ था उसमें ये कट ऑफ ही गया था। अलग-अलग पोस्ट पर अलग-अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे गिवन है। पेपर का स्तर कुछ इस तरीके का होता है, कहने को तो आर ओ आर ओ का ये पेपर होता है, लेकिन लेवल अभी तक देखा गया है कि इजी साइड रहता है, इजी मॉडरेट साइड रहता है। कुछ क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी टिपिकल होते हैं, क्वेश्चंस बहुत लेंदी नहीं होते हैं, ये इसमें देखा गया है, ठीक है। Name the tube which connects the kidney to urinary bladder हो गया। Basic basic question NCERT based. Convex lens को और किस नाम से जाना जाता है, आ, किस कलर के रे सबसे ज़्यादा बेंड होते हैं प्रिज्म से पास होने पर, रियर व्यू मिरर के रूप में हम किसको इस्तेमाल करते हैं, इस सब अवधारणा पर आधारित question, basic basic uses. Mahavir Jain ने अपनी आखिरी सांस कहाँ पे ली थी, बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो पढ़ते हुए आ रहे हैं जीएस के, जो बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं वो इसमें पूछी जाती हैं। मौर्य किंगडम की स्थापना किसने की? कुछ शिफ्ट में थोड़े से टिपिकल भी थे, जैसे प्रथम झंडा के बारे में पूछा गया था, संगठन और उसके नायक कौन-कौन थे मॉडर्न हिस्ट्री में, इस तरीके से। लेकिन कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो आपको लगे कि जैसे यूपीपीएससी आरओ स्तर के क्वेश्चन होते हैं वो ऐसा हो, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं देखा गया था। इकोनॉमी जो इंडस वैली की थी वो किस पे आधारित थी? पशुपालन पे, शिल्प पे, कृषि पे या व्यापार वाणिज्य पे। ठीक है, सिंपल बात है, व्यापार वाणिज्य। मुस्लिम स्कॉलर जिन्होंने महमूद गजनी को अ, अ, कह सकते हैं अकम्पनी दी थी यहाँ पे आने पर इंडिया एक्सपीडिशन में, उनका नाम, in which century did famous Chinese pilgrim Fahien किसके शासनकाल में आया था? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना कहाँ की थी? इस सब क्वेश्चन जो कई बार आप देखते रहते हैं, पुराने सालों के जो रिपीटेड क्वेश्चन है वो ज़्यादा आते हैं इसमें, यही कारण है कि कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा रहता है। हिंदी क्वेश्चन भी ईजी साइड रहते हैं और मैथ्स रीजनिंग के भी क्वेश्चन कोई बहुत डिफिकल्ट साइड नहीं रहते हैं। आप देखिए इस पेपर में मैथ्स रीजनिंग के क्वेश्चन इसमें अगर आप देखें बहुत डिफिकल्ट इसमें नहीं होते हैं। विमल ताज़ा हरा अमरूद बेच रहा रेखांकित पद कौन सा बताना है। तो जैसे ये हरा विशेषण उसकी विशेषता बता रहा है तो ये प्रविशेषण हो गया। सिंपल सिंपल क्वेश्चन इसमें ज़्यादा आते हैं। इंग्लिश के भी क्वेश्चन कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं आते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन जो है उस पर आधारित रहते हैं वोकेबलरी पे। जैसे choose the given option to fill in the blanks, wealth beauty and fame are dash are what. इसका आंसर क्या हो जाएगा? ट्रांजिएंट हो जाएगा, यानी कि नॉन परमानेंट, क्षणिक। She goes to work at unusual hours, तो वर्क क्या है? वर्क एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, वर्ब है कि नाउन है इसमें। ठीक है, वर्क तो वैसे वर्ब होता है, लेकिन वाक्य में क्या है ये बताना है। तो वाक्य में क्या हो रहा है? वाक्य में नाउन की तरीके काम कर रहा है। सो, इस तरीके से आपको करना पड़ता है। इसमें कंप्यूटर क्वेश्चन भी ज़्यादा कोई टिपिकल नहीं देखने को मिलता है। इसी वजह से मैंने कहा कट ऑफ ज़्यादा क्यों जाता है, ये मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। कट ऑफ इसीलिए ज़्यादा जाता है क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन डूएबल होते हैं। पेपर दो तरीके से बनता है। जो आप बाईं तरफ देख रहे हैं ये U P P S C R O R O paper के क्वेश्चन हैं। ये U P P S C R O R O paper इस तरीके का बनाता है। ये कुछ क्वेश्चंस मैंने निकाले हैं, जैसे इसमें कथन और कारण वाले जो क्वेश्चंस आते हैं कई सारे आजकल पूछे जा रहे हैं। अभी कथन होता है, कारण होता है, उसमें आपको बताना पड़ता है क्या उसकी स्पष्ट व्याख्या कर रहा है या फिर नहीं। अगर कोई डिटेल वाला क्वेश्चन है तो उसमें दो या तीन स्टेटमेंट दी होती है, उसमें बताना पड़ता है कोई एक सही है, कोई दो सही है या दोनों सही है। अभिकथन कारण वाले सवाल, मिलाने वाले सवाल, डिटेल वाले सवाल जिसमें एक ही फैक्ट के बारे में कई सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछी जाती है। पंजाब के विलय के बारे में यहाँ पे तीन चीज़ें पूछी गई हैं, इनमें से बताना है कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है। जबकि आप देखेंगे दाईं तरफ क्या दिया हुआ है, ये एच सी के क्वेश्चन हैं। ये हमने पीडीएफ आपको ग्रुप में शेयर भी कर दी है। H C R O R O के क्वेश्चन हैं और इसमें आप देखेंगे तो ये पाएंगे ज़्यादातर क्वेश्चंस डुएबल हैं और क्वेश्चंस लेंदी नहीं है। जैसे इसमें पूछा है कि कौन सा एंजाइम जो है रिस्पॉन्सिबल होता है ब्रेकडाउन ऑफ प्रोटीन के लिए स्टमक में।
अब कौन सा ग्लैंड ग्रोथ हार्मोन सेक्रीट करता है? जो आ, कौन सा स्नेहक यानी लुब्रिकेंट के रूप में इनमें से इस्तेमाल किया जाता है? तो आंसर जो है ग्रेफाइट हो जाएगा सिंपल। बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो हम बचपन से अपने क्लासेस में पढ़ते हुए आए हैं वही सब ज़्यादातर इसमें पूछे जाते हैं। ऐसा मैं नहीं मान के चल रहा हूँ कि इस बार भी इतना ही ईजी पेपर होगा, लेकिन जब भी ईजी पेपर होगा कट ऑफ ज़्यादा जाता है और जब भी टफ पेपर होगा कट ऑफ गिरेगा, तो वही इक्वेशन होती है हमेशा। अगर ईजी पेपर आया तो उसमें ज़्यादा नंबर ऑफ सही क्वेश्चन आपको निकालने पड़ते हैं। अब लास्ट बार कई शिफ्ट में एग्जाम हुआ था तो एक एवरेज हमने निकाला है कि किस शिफ्ट से कितने क्वेश्चन यहाँ पे आए थे किस सब्जेक्ट से। तो जनरल साइंस से आपके सत्रह से अठारह क्वेश्चन देखे गए थे हर शिफ्ट में, फिर आपके हिस्ट्री ऑफ इंडिया से बारह क्वेश्चन देखे गए थे, नेशनल मूवमेंट से उन्नीस क्वेश्चन देखे गए थे, तो कुल मिलाकर हिस्ट्री से तीस सवाल लगभग हर शिफ्ट में आए थे। हिस्ट्री काफ़ी बड़ा इसमें पोर्शन है। इंडियन पॉलिटी इकोनॉमी कल्चर से यहाँ पर देखे गए थे सोलह प्रश्न, दस प्रश्न यहाँ पर इंडियन एग्रीकल्चर ट्रेड कॉमर्स से देखे गए थे, जिसमें डेटा भी पूछा गया था, बेसिक भी पूछा गया था। World geography, geography of India resources से यहाँ पे सात क्वेश्चन आए थे। एक्चुअली पॉपुलेशन इकोलॉजी अर्बनाइजेशन माफ से माफ़ कीजिएगा, सात सवाल आए थे। बाईस क्वेश्चन यहाँ पर world geography, geography of India natural resources से आए थे, नेचुरल रिसोर्सेज से, रिसोर्सेज ऑफ इंडिया से, human geography, physical geography, environment सब कुछ इसमें शामिल था। इससे बाईस सवाल आए थे, बीस बाईस सवाल हर शिफ्ट में, किसी में चौबीस थे, किसी में बीस, तो एवरेज यहाँ पर निकाला गया बाईस, इक्कीस भी थे किसी किसी शिफ्ट में। करंट अफेयर से यहाँ पर उन्नीस सवाल पूछे गए थे, मतलब दस परसेंट पोर्शन आपका करंट अफेयर का रहता है। कभी कभी पच्चीस सवाल तक भी करंट अफेयर के देखे गए थे एक शिफ्ट में। फिर एप्टीट्यूड सेक्शन से अब पच्चीस प्रश्न इसमें आए थे। Special knowledge regarding education, culture, agriculture, industry, trade of Uttar Pradesh, मतलब यूपी जी के कुल मिलाकर यूपी करंट अफेयर से ग्यारह सवाल आए थे इसमें। इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज से सभी शिफ्ट में बीस सवाल इसमें आए थे, दस हिंदी के, दस इंग्लिश के, सभी शिफ्ट में। और एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर से यहाँ पर बाईस प्रश्न लगभग हर शिफ्ट में देखे गए थे। Allahabad high court R O R O के कोर्स में आपको टेस्ट सीरीज भी मिली होगी फुल पेड वालों को, और अगर ओनली टेस्ट सीरीज वाले ग्रुप में आए हैं या फिर study material plus test series वाले ग्रुप में आए हैं विदाउट डिस्कशन में, तो आपको ये टेस्ट सीरीज मिलेगी। टेस्ट सीरीज शुरू होगी जनरल साइंस की शुरू होगी एक दिसंबर 2024 से। इसमें कुल मिलाकर बाईस हम लोग कराएंगे, बारह सेक्शन वाइज होगी हर टेस्ट में, जिसमें पचास प्रश्न होंगे, दस फुल लेंथ होंगे, जिसमें दो सौ क्वेश्चन होंगे। ठीक है, ये संभावित कार्यक्रम है, परीक्षा तिथि के अनुसार हम इसमें आवश्यक परिवर्तन कर सकते हैं, यानी कि अगर एग्जाम थोड़ा सा डिले होगा तो इसको आगे बढ़ा सकते हैं, और अगर एग्जाम थोड़ा सा जल्दी हो रहा है तो उसको हम लोग प्रीपोन भी कर सकते हैं। जनरल साइंस का शुरू होगा एक दिसंबर से और फाइनली आपका टेस्ट बाईस दिसंबर तक कंप्लीट करा दिया जाएगा। फुल लेंथ टेस्ट आपके तेरह दिसंबर से चालू हो रहे हैं इस वाले पेड बैच में। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये सारी डेट्स टेंटेटिव हैं और परीक्षा तिथि की अगर कोई भी संभावित मतलब कह सकते हैं अपडेट हमको मिलती है तो इस हिसाब से हम इसको प्रीपोन या पोस्टपोन कर सकते हैं। स्टूडेंट के बेनिफिट के हिसाब से इसको प्रीपोन भी कर सकते हैं, पोस्टपोन भी हम लोग कर सकते हैं। ये टेस्ट जो है ये ऑनलाइन मोड में नहीं होंगे ऐप पर, ये टेलीग्राम में ही होंगे, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको टेस्ट दिए जाएंगे, आप इसको ऑफलाइन फॉर्मेट में अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, ये टेस्ट सीरीज आपकी एक दिसंबर से चालू होगी।
जिस भी डेट पर टेस्ट होगा उस दिन रात में आपको पीडीएफ मिल जाएगी। पहले क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट में आप उसको प्रिंट करके टेस्ट दे सकते हैं या फिर ऑनलाइन पीडीएफ ओपनर से टेस्ट दे सकते हैं और फिर आपको आंसर की मिलेगी और एक्सप्लेनेशन जहाँ जहाँ पर रिलेवेंट होगा मिलता है हमारी टेस्ट सीरीज में। H C R O A R O के लिए आप ये समझिए कि आपके एग्जाम में आपको तैयारी किस तरीके से करनी है कंटेंट की। कंटेंट जो है इसमें कोई भी टॉपिक हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल कोई स्कीम ले लेते हैं, स्कीम हम लोग ले लेते हैं इसमें पीएम विश्वकर्मा स्कीम, पीएम विश्वकर्मा योजना ये लॉन्च किया गया। अब इसमें तथ्य जो है वो आपके एग्जाम में इसी तरीके से पूछे जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसी वजह से मैं इसका उदाहरण ले रहा हूँ कि ये आपका तैयार भी हो जाए। पीएम विश्वकर्मा को किसने लॉन्च किया था? पीएम मोदी जी ने। कब लॉन्च किया था? व्हेन, तो डेट इसमें इंपॉर्टेंट है, सत्रह सितंबर, सत्रह सितंबर 2023। अब इसमें हु में आप लिख सकते हैं बेनिफिशरीज, इसमें पूछ सकते हैं बेनिफिशरी कौन होंगे, यानी इसका लाभ किसको मिलेगा। बेनिफिशरी होंगे 18 तरीके के ट्रेडर्स, 18 ट्रेडर्स, 18 तरीके का जो काम होता है, मछली का जाल बनाने वाले, औजार बनाने वाले, ब्लैक स्मिथ हो गए और बढ़ई वगैरह हो गए, इनको लाभ दिया जाएगा। वॉट, वॉट क्या है? वॉट का मतलब इसमें आ जाएगा क्या लाभ इसमें दिया जाएगा। इसमें छह तरीके का सपोर्ट दिया जाएगा, जिसमें रिकॉग्निशन है, स्किल अपग्रेडेशन है, मार्केटिंग सपोर्ट है, ये सब, ठीक है। डिजिटल पेमेंट का आ, कह सकते हैं इंसेंटिव भी है। कितना मिलेगा अगर आपसे पूछें तो इसमें जैसे आपसे पूछें इसके तहत कितने लोन का यहाँ पे प्रावधान किया गया है, कितना क्रेडिट मिल सकता है। एक लाख रुपए पहली बार में, दो लाख रुपए दूसरी बार में यहाँ पे मिलेगा। और इसको स्कीम को कहाँ पे लॉन्च किया गया था? न्यू दिल्ली में पीएम मोदी जी ने लॉन्च किया था। ये हो गया। डिटेल्स में अब ये कौन सी मिनिस्ट्री इसको इम्प्लीमेंट करने वाली है, तो इसमें तीन मिनिस्ट्री इसको इम्प्लीमेंट करने वाली है। सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, तीन मिनिस्ट्री जॉइंटली इसको जो है इम्प्लीमेंट करेगी। पहले तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो गया, और मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई हो गया, ministry of skill development and entrepreneurship यहाँ पे हो गया, स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, ये तीन मिनिस्ट्री इसको कंजॉइंटली इंप्लीमेंट करने वाली है। अब इतनी सारी डिटेल मैंने आपको बता दी। अब इसी में से क्या होता है कि जैसे बड़े एग्जाम होते हैं, जैसे यूपीपीसीएस का एग्जाम हो गया, आर ओ आर ओ का एग्जाम हो गया, कोई अदर स्टेट पीसीएस हो गया, ये कई सारी चीज़ें एक ही क्वेश्चन में डाल देते हैं, उसमें पूछते हैं कौन सा कथन सही है स्कीम के बारे में। जबकि H C R O R O में क्या होगा, हर शिफ्ट में आप देखेंगे अगर मल्टीपल शिफ्ट में पेपर हुआ, इसमें अलग अलग चीज़ें पूछी जाएंगी। कोई एग्जाम मतलब ये डेट पूछेगा किस डेट पर आई थी, कोई पूछेगा कि इसमें जो है कितना क्रेडिट दिया जाएगा, और इसमें पूछेंगे कितने तरीके का सपोर्ट इसमें प्रॉमिस किया गया है, किसी मिनिस्ट्री पूछ ली जाएगी और वेन्यू पूछ ली जाएगी कहाँ पे इसको लॉन्च किया गया। तो ये सब चीज़ें आपके एग्जाम में मतलब एक इन्फॉर्मेशन से, एक ही तरीके की चीज़ से, एक तरीके के कंटेंट से और टॉपिक से एक ही तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे बनाता है H C R O R O. इसी वजह से आपको 200 क्वेश्चन करने होते हैं लिमिटेड टाइम पीरियड में, क्योंकि क्वेश्चन छोटे-छोटे होते हैं। तो मैं आपको कहाँ पे ये ले जाना चाह रहा था, ये कहने का मतलब है कि आपको पढ़ना पड़ेगा खूब सारा, आपको पढ़ना कई सारी चीज़ें हैं, लेकिन एग्जाम में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो एक क्वेश्चन में एक ही चीज़ उसमें पूछी जाएगी। ऐसा नहीं है कि एक ही क्वेश्चन में तमाम इन्फॉर्मेशन आइडेंटिफाई करनी होगी, ऐसा नहीं होता है। syllabus इसमें ज़्यादा है, नो डाउट, कई सारी इसमें चीज़ें हैं, syllabus इसमें ज़्यादा है, इसमें फैक्ट्स ज़्यादा हैं, लेकिन जब एग्जाम में आप बैठेंगे तो पर क्वेश्चन जो डिफिकल्टी लेवल है वो थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। फाइव आवर्स डेली का एक आपको टाइम प्लान अपना बनाना चाहिए, चाहे आप सब्जेक्ट वाइज पढ़ें चाहे मॉड्यूल वाइज। सब्जेक्ट वाइज भी आपको ऑप्शन अवेलेबल है और मॉड्यूल वाइज भी। जो लोग मॉड्यूल वाइज स्टडी करेंगे वो जो है मॉड्यूल को एक आवर आप फॉलो करिए, एक घंटा आपको मॉड्यूल पढ़ने में जाएगा जो आपको दिया जाएगा। अब मॉड्यूल कैसे कैसे आएगा उसका हमने पूरा टाइम प्लान भी दिया होगा आपको। मॉड्यूल का टाइम प्लान अगर नहीं भी दिया है तो एक सब्जेक्ट का एक ही मॉड्यूल होगा। फिर करंट अफेयर जो पीडीएफ आपको दी गई है, आपको जुलाई से अभी तक का कवर करना है तो 45 मिनट्स यहाँ पर आप डेली करंट अफेयर को देंगे तो विद इन 15 डेज में आप पूरा तैयार कर लेंगे, मतलब पढ़ लेंगे और फिर बाद में रिवीजन चलेगा आपका daily. Daily quiz plus P Y Q, इसमें आप 45 मिनट दीजिए कम से कम अभी, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन पुराने हो चुके हैं, उनको कवर करने में टाइम लगेगा। और बाकी बचा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो रिवीजन है। जैसे जैसे मॉड्यूल आपके 80 होने हैं, आप हर 8 मॉड्यूल बाद या हर 5 मॉड्यूल, हर 10 मॉड्यूल बाद रिवीजन का यहाँ पर टाइम प्लान बनाइए कि आप पुराने मॉड्यूल को दोहराएंगे भी। रिवीजन बहुत ज़रूरी है। जब इतना बड़ा syllabus आपको कवर करना पड़ता है तो रिवीजन की भूमिका बहुत ज़्यादा है। अगर आप रिवीजन को इग्नोर करेंगे तो आ, आप जो है पीछे रह जाएंगे। हमेशा ही ध्यान रखिए, सब्जेक्ट वाइज पढ़ें चाहे मॉड्यूल वाइज, आपको रिवाइज करना ही पड़ेगा। कुछ ऐसा यहाँ पर आपको टाइम प्लान खुद बनाना पड़ेगा कि आप पढ़ी हुई चीज़ को दोबारा पढ़ें। और अभी टाइम है, अभी आप रिवाइज कर सकते हैं कई सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने के लिए। जो लोग सब्जेक्ट वाइज पढ़ेंगे आप अपने टाइम प्लान को फॉलो कर सकते हैं। बस हमारे जो कह सकते हैं नोट्स को सब्जेक्ट वाइज में शामिल करना है आपको। जैसे मान लीजिए आप एक दिन हिस्ट्री पढ़ते हैं, ठीक है, हिस्ट्री के साथ आप इन्वायरमेंट पढ़ते हैं या फिर करंट अफेयर पढ़ते हैं या यूपी जी के पढ़ते हैं, आपको इसमें मैनेज करना पड़ेगा। 2 से 3 सब्जेक्ट लेकर के डेली आप चलें, आप इसमें सब्जेक्ट मिक्स करते हुए इसमें पढ़िए। एक सब्जेक्ट कुछ लोग फिनिश करते हैं फिर दूसरे को उठाते हैं, ये अप्रोच भी आप चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। लेकिन आपको भी 4 से 5 घंटे यहाँ पे देने होंगे प्रैक्टिस के लिए, कम से कम आपको 45 मिनट देने होंगे अगर आप सब्जेक्ट वाइज भी स्टडी कर रहे हैं तो। एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, रीजनिंग एप्टीट्यूड की अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिएगा। ये नहीं सोचिएगा एग्जाम आएगा तब हम पढ़ेंगे, तब जो है इतना नहीं कवर हो पाता है। रीजनिंग एप्टीट्यूड पूरा प्रैक्टिस पे आधारित है। आप इस तरीके के क्वेश्चंस लगाइए जैसे आपको पी वाई क्यू में देखने को मिलते हैं। हम पी वाई क्यू सबसे पहले सॉल्व करिए रीजनिंग एप्टीट्यूड के लिए, इसके क्वेश्चंस लगाइए पी वाई क्यू में, उसके बाद हम आपको फ्रेश क्वेश्चंस उपलब्ध कराएंगे पेड क्विज में, और कई सारे क्वेश्चंस के सेट की पीडीएफ भी आएगी। लेकिन सबसे पहले तो पी वाई क्यू में रीजनिंग एप्टीट्यूड दिया हुआ है वो आप सॉल्व करिएगा सबसे पहले अपने शुरू के टाइम प्लान में।
जिन चीज़ों से आपको बचना है वो मैं पहले बता दे रहा हूँ। लाइव क्लासेस जैसी चीज़ से कतई बची है यहाँ पे। एच जैसा जो एग्जाम पूरी तरीके से फैक्चुअल रहने वाला है। लाइव क्लासेस सिर्फ आपका टाइम हैम्पर करेगी, जितना टाइम आप किसी भी एक लाइव क्लास को देते हैं उतने में दो तीन सब्जेक्ट के नोट्स को अच्छे तरीके से रिवाइज कर सकते हैं और आएगा हमारे नोट्स से ही, ठीक है। पिछली बार भी हमने जो ग्रुप चलाया था उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन आए थे, लेकिन जब आंसर की बाहर आई थी तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी जब लोगों को अपने क्वेश्चन पेपर मिले, क्योंकि ऑनलाइन मोड में हुआ था तो वो सब शो नहीं कर पाए थे। लेकिन बात यह है कि जो भी यहाँ पे करंट अफेयर आपको दिया जा रहा है या फिर जो भी सब्जेक्ट वाइज नोट्स दिए गए हैं, आएगा इसी में से। फर्जी किसी की लाइव क्लासेस बची है, जितनी देर में आप लाइव क्लास में उनके मुख से वो बात सुनेंगे उतनी देर में आप वो चीज़ दो तीन बार रिवाइज कर सकते हैं जो आपके काम आएगी। Live classes debates and discussion की नीड नहीं है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए। यहाँ पर ये कोई यूपीएससी पेपर नहीं देने जा रहे हैं जिसमें डिबेट्स डिस्कशन फर्जी चीज़ों पर चल रहे हैं। सोशल जो चीज़ें चल रही हैं, संदेश खाली में जो चल रहा है बहुत अनफॉर्चुनेट है, लेकिन उसका डिबेट डिस्कशन आपके एग्जाम के काम का नहीं है। आपके एग्जाम के काम का जितना भी करंट अफेयर है वो हमने मंथ वाइज पीडीएफ फॉर्म में दे दिया है, वो वही सफिशियंट है, उसी से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। मतलब कहने का मतलब है कुल मिलाकर समय बचाइए, जो syllabus की डिमांड है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए। आप H C R O R O में सिलेक्ट तभी होंगे या फिर किसी भी एग्जाम में जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेक्ट तभी होंगे जब उस एग्जाम की डिमांड पूरी करेंगे, जो प्रक्रिया है उसको पूरा करेंगे तभी जो है आप सिलेक्ट होंगे। आप कितना बड़े ज्ञाता हैं, आपको कितनी नॉलेज है किसी भी डिस्कोर्स के बारे में, आप कितना अच्छा डिबेट डिस्कशन कर लेते हैं या फिर अच्छे ओरेटर हैं, उससे नहीं फर्क पड़ता है। जब तक आप वो अंक नहीं लाएंगे जो कट ऑफ जो आयोग निकालेगा या फिर जो भी एग्जाम करा रहा है करा रहा है एजेंसी, वो बताएगा कि इतना अंक चाहिए, जब तक आप उस अंक तक नहीं पहुंचेंगे सारे डिबेट डिस्कशन डिस्कोर्स सब बेकार है। तो syllabus और जो PATTERN है, जिस जिस तरीके से आपका पेपर होने वाला है उसके अनुसार आपको तैयारी करनी है, ये समझिए। यहाँ पे जो syllabus में नहीं है वो नहीं तैयार करना है। वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी में जो जरूरी है हमने दे दिया, ज़्यादातर डेटा आधारित क्वेश्चंस होते हैं। फालतू में जो मैप प्रैक्टिस वगैरह इन सबसे बचिए, जो मैप प्रैक्टिस से आना ही नहीं है। जो मान लीजिए एक क्वेश्चन आना है 200 में से, वो भी जो है फैक्चुअली कवर हो जाता है। कंट्री कैपिटल पूछ रहा है, उसमें मैप की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो चीज़ आपके एग्जाम के काम की नहीं उससे बचिए। अगर आप अदर कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए आप तैयारी कर रहे हैं पीसीएस एग्जाम की, तो वो करते रहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ H C R O R O की तैयारी कर रहे हैं तो सिर्फ वही तैयारी करिए जो आपके syllabus में है, जो एग्जाम की डिमांड है उसको पूरा करिए बस। कुल मिलाकर एच सी आर ओ की तैयारी और हमारा ग्रुप कैसे चलेगा ये इन पॉइंट्स में समराइज्ड है। आपको रेगुलर स्टडी करना पड़ेगा, जो दिया गया है वही स्टडी करना है, अलग अलग से नहीं पूछेगा कि हम ये बुक ले सकते हैं वो बुक ले सकते हैं, सिर्फ समय की बर्बादी होगी। जो कंटेंट यहाँ पे दिया गया है study for civil services team के द्वारा, इसी को आपको स्टडी करना है और जल्दी से syllabus फिनिश करने पर फोकस करिए। जो जो चीज़ें बताई गई हैं, जैसे करंट अफेयर हो गया, यूपी करंट अफेयर जितना दिया गया उसको स्टडी करने पर फोकस करिए, उसको फिनिश करने पर फोकस करिए, जितने पॉइंट्स दिए गए syllabus के, जिससे आप बार में बाद में रेगुलर रिवीजन कर सकें।
क्योंकि एक बार H C R O R O का नोटिफिकेशन आ गया, तीस चालीस पचास दिवस में ये लोग एग्जाम करा लेते हैं, ट्रैक रिकॉर्ड आपने देखा होगा पिछली बार भी। तो रेगुलर रिवीजन और प्रैक्टिस यहाँ पे करना पड़ेगा आपको, और syllabus जल्दी से कंप्लीट आपको कर लेना चाहिए। विद इन थ्री मंथ्स इस ग्रुप के शुरू होने के बाद आपको कोशिश करना है कि आप syllabus कंप्लीट कर चुके हो, जो सब्जेक्ट वाइज नोट्स दिए गए उसको पढ़ चुके हो, जिससे आप बार बार रिवीजन करें और प्रैक्टिस करें और अपने को एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी नंबर लाने के लिए कंसोलिडेट कर सकें दो सौ में से। डिस्कशन ग्रुप का support full paid group members को मिलता है। कोई भी आपका डाउट है study material से संबंधित, syllabus संबंधित, पीवाईक्यू से संबंधित, तो वहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हैं। इसी वजह से फुल पेड ग्रुप मेंबर को डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट दिया जाता है। आप वहाँ पर मैथ्स के रीजनिंग के डाउट अपने पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है किसी भी सब्जेक्ट से एसोसिएटेड तो वहाँ पर पूछ सकते हैं। विद इन सिक्स आवर्स जो है आपको रिप्लाई वहाँ पर किया जाता है। तो मैक्सिमम सिक्स आवर्स तक का समय होता है, लेकिन इतना दिन के समय में आपको वेट करना नहीं होता है। आपको जैसे ही मतलब क्वेश्चन आपका भेजा जाता है दिन के समय में हमारी एडमिन टीम एक्टिव रहती है, आपका जवाब देती है। मान लीजिए आप एकदम नाइट में पूछते हैं, बारह एक, एक बजे कुछ लोग डाउट पूछते हैं, तो अगले दिन सुबह में उनका डाउट सॉल्व करके बता दिया जाता है। ये आपका क्विज ग्रुप है जिससे आपको प्रैक्टिस करना है। इसका मैं ओवरव्यू दे दे रहा हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन का लिंक यहाँ पे गिवन है, आप यहाँ पे जा सकते हैं। ये जो पिंड मैसेज है आपके यहाँ पे बीच में दिखेगा आपकी डिवाइस में, मेरे यहाँ पे साइड में आ रहा है। यहाँ पर हम लोग हल्का सा टच कर देंगे। यहाँ पर हल्का सा टच करने के बाद आपको फर्स्ट क्वेश्चन का लिंक यहाँ पे देगा। तो इस तरीके से आप इसको जा करके लिंक को फर्स्ट क्वेश्चन को एक्सेस कर सकते हैं। क्विज कैसे अटेम्प्ट करना है इसका एक वीडियो भी मैंने बना कर दिया था, तो इसको आप देख सकते हैं, इससे पूरा समझ जाएंगे क्विज कैसे अटेम्प्ट करना है। जैसे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करते हैं? Who presides over Lok Sabha in the presence in the absence of speaker and deputy speaker. तो जैसे मैंने यहाँ पे सी चुना तो ये गलत है, तो आंसर यहाँ पे क्या है, डी है। और डी में क्या है, अध्यक्ष, ये इसमें लिखा हुआ है जैसे बल्ब एक्सप्लेनेशन में अध्यक्ष द्वारा निर्धारित दस सदस्यीय पैनल एक सदस्य का एक सदस्य जो है करता है। ऐसे ही जैसे क्वेश्चन आते हैं H C R O A R O में, वैसे ही यहाँ पे बताया गया ज्वालामुखी से कौन सी गैस निकलती है। तो जैसे हमने यहाँ पे डी चुना एस ओ टू, तो ये सही हो गया। तो इस तरीके से जो आंसर टिक मार्क के साथ है वही आपका सही उत्तर है। Enabling the business agriculture report किसकी है, मान लीजिए हमने यहाँ पे चुना डब्ल्यू टी ओ, तो यहाँ पे गलत उत्तर हो गया। गलत उत्तर में क्या लगता है, क्रॉस, रेड क्रॉस लग जाता है, ठीक है। और सही उत्तर में क्या लगता है, व्हाइट टिक मार्क लगा रहता है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, तो यहाँ पे एक व्हाइट टिक मार्क यहाँ पे गिवन है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। जूम करके देखिए, यहाँ पे एक व्हाइट टिक मार्क है। इसमें परसेंटेज से नहीं देखिएगा, परसेंटेज कई बार कम ज़्यादा होता है, उससे नहीं मतलब है। व्हाइट टिक मार्क आपका सही उत्तर डिनोट करता है। शेड्यूल्ड बैंक की पेड अप कैपिटल कितने से कम नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए मैं यहाँ पे सात लाख चूज करता हूँ जो कि गलत है, तो पाँच लाख हमारा सही उत्तर है, इसमें टिक मार्क लगा हुआ है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन यहाँ पे करिए और कई सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके हैं, इसका आप लाभ लीजिए और अपनी तैयारी को मजबूत करिए।